हेलो हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं अभिषेक भार्गव BHARGAVA CLASSES के इस यूट्यूब चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ की संस्कृति, लोकगीत, लोक नृत्य व लोकनाट्य। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो ये जो एमसीक्यू का पार्ट है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। ये कम से कम चार पार्ट में कंप्लीट होने वाला है क्योंकि एक पार्ट में ये कंप्लीट नहीं हो सकता क्योंकि इसके अंदर में बहुत सारे प्रश्न हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसको हम तकरीबन चार पार्ट, चार या तीन पार्ट में खत्म करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं। ठीक है, देखिए स्टार्ट करने से पहले वही एक बात कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो ऐसा लाल कलर का बटन है इसे दबाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि ये करना बिल्कुल फ्री होता है। ठीक है, और इसके सामने एक बेल का आइकन होगा, इसको भी प्रेस कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ठीक है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में। ठीक है, तो एक लाइक तो कर दीजिएगा। ठीक, उसके बाद अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी करिएगा अपने दोस्तों के साथ में। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला प्रश्न क्या है। देखिए जो इसके अंदर पहला प्रश्न है वो बोलता है कि गोपल्ला गीत छत्तीसगढ़ में निम्नलिखित में से किस वंश के इतिहास संबंधित है। तो देखिए गोपल्ला गीत जो है वो है कलचुरी वंश के लिए। ठीक है, क्या है? कलचुरी वंश। ठीक, गोपल्ला गीत का जो प्रचलन है वो है बस्तर क्षेत्र। कौन सा है? बस्तर क्षेत्र। या ये चीज जो है ना वो याद रखिएगा, कौन सा क्षेत्र है? तो बस्तर क्षेत्र है। कलचुरी शासक, इनका नाम मैं बता देता हूं, जो कलचुरी शासक थे कल्याण शाह है। ठीक है, कल्याण शाह को जब क्या हुआ था, जहांगीर द्वारा नजरबंद किए जाने के प्रसंग पर ये क्या है, गोपल्ला गीत गाया जाता है। क्या किया जाता है, जो जहांगीर थे, जहांगीर के द्वारा क्या हुआ था, इनको नजरबंद किया गया था, तो उनके ऊपर प्रसंग पर आधारित है। क्या है? गोपल्ला गीत। तो ये सब चीजें याद रखिएगा। क्या नाम था कलचुरी शासक का? कल्याण शाह। ठीक है, उसके बाद में ये एबालतोर किस क्षेत्र के जनजातियों का लोकप्रिय नृत्य है? जो एबालतोर नृत्य है वो है बस्तर। कौन से? बस्तर जनजातियों का। ठीक है, देखिए एबालतोर नृत्य का प्रचलन जो है मुड़िया जनजाति में होता है। मुड़िया जनजाति, मुड़िया जनजाति। ठीक है, मुड़िया जनजाति में क्या होता है, सबसे ज्यादा होता है और ये फरवरी माह में आयोजित किया जाता है ये वाला जो नृत्य है। ठीक है, मड़ई के प्रमुख देवता अंगादेव की आराधना हेतु किया जाता है। जो मड़ई है उनके प्रमुख देवता, जो प्रमुख देवता है, ठीक है, प्रमुख देवता जो है अंगादेव, उनकी आराधना में ये गीत किया, ये नृत्य किया जाता है। ठीक है, और नारायणपुर के प्रसिद्ध मड़ई मेला में इस नृत्य का आयोजन किया जाता है। ये भी याद रखिएगा, कई बार पूछा गया है कि नारायणपुर का प्रसिद्ध क्या है, मड़ई मेला, उस उसमें ये नृत्य एबालतुर नृत्य किया जाता है। ठीक है, मुड़िया जो है बस्तर की प्रमुख जनजाति है, ये भी याद रखिएगा। मुड़िया जो है वो बस्तर की प्रमुख जनजाति है। ये गोड़ कोमतोर की उप शाखा है। ठीक है, ये गोड़ कोमतोर की उप शाखा है। मुड़िया जनजाति जो है बस्तर की प्रमुख जनजाति है। ठीक है, तो एबालतोर किस क्षेत्र की जनजा-, जनजातियों का लोकप्रिय नृत्य हुआ? बस्तर क्षेत्र की। ठीक है, मुड़िया जनजाति का। ठीक है, और नारायणपुर के मड़ई मेले का आयोजन भी याद रखिएगा, ठीक है, उसमें नृत्य किया जाता है। झाड़ू राम देवांगन का संबंध किससे है? तो झाड़ू राम देवांगन का संबंध है पंडवानी से। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि झाड़ू राम का संबंध किससे है, तो यह है पंडवानी से, ठीक है। इसके जो सर्वश्रेष्ठ कलाकार कहलाते हैं वही कहलाते हैं झाड़ू राम देवांगन, ठीक है, पंडवानी के। तो ये बात याद रखिएगा। उसके बाद आइए, प्रसिद्ध कलाकार जीतू राम किस कला शिल्प में दक्ष थे? तो जीतू राम जो थे वो काष्ठ शिल्प में दक्ष थे, ठीक है, किसमें? काष्ठ शिल्प में। प्रसिद्ध तबला वादक जो राजा चक्रधर सिंह के दरबार में थे, देखिए ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है राजा चक्रधर सिंह वाला, ठीक है, तो वो तबला वादक थे उस्ताद नत्थे खां है, ठीक है, ये नत्थे खां साहब, कौन? उस्ताद नत्थे खां साहब, ठीक। उसके बाद ये प्रसिद्ध नाटक चरणदास चोर के निर्देशक कौन है? तो चरणदास चोर जो है वो हबीब तनवीर है उसके निर्देशक, ठीक है। इसके ऊपर में एक फिल्म बनी थी 1975 में चरणदास चोर, जिसके निर्देशक थे श्याम बेनेगल, ठीक है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया है, श्याम बेनेगल 1975 में ये पिक्चर बनी थी चरणदास चोर, ठीक है, जो हबीब तनवीर के नाटक पर आधारित है, ठीक है, और इसके जो निर्देशक थे वो थे श्याम बेनेगल, जो एक मूवी बनी थी 1975 में चरणदास चोर, ठीक है, तो याद रखिएगा ये दोनों बातों को, ठीक। सातवें प्रश्न की तरफ आ जाइए, छत्तीसगढ़ में मनोरंजन के लिए शादी के समय गाया जाने वाला गाया जाने वाला गीत जो है वो है भड़ौनी गीत। कौन सा गीत है? भड़ौनी गीत। देखिए एक एक करके मैं इन गीतों के बारे में बता देता हूँ। जो जवारा गीत है वो जो है चैत्र नवरात्रि में गाया जाता है, चैत्र नवरात्रि में गाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा चैत्र नवरात्रि में गाया जाता है ये जो जवारा गीत है। बांस गीत के बारे में आप जानते ही होंगे, महाभारत के पात्र मोरध्वज कर्ण के जीवन प्रसंग पर आधारित है बांस गीत, ठीक है। राउत जाति समूह जो से के द्वारा ये किया जाता है, ठीक। वाद्य यंत्र ये इस्तेमाल करते हैं मोहराली, ठीक है। नकुल यादव और केजूराम यादव बांस गीत के प्रमुख गीतकार हैं, तो ये भी याद रखिएगा, नकुल यादव और केजूराम यादव। उसके बाद में देवरी गीत, फिर भड़ौनी गीत के बारे में अभी बता दिया। भड़ौनी गीत क्या होता है? खाने के समय वर पक्ष के द्वारा, वर पक्ष के द्वारा क्या किया जाता है? गाया जाता है भड़ौनी गीत, ठीक है। उसके बाद में ददरिया के बारे में आइए, तो ददरिया क्या है? प्रेम गीत है, ठीक है, क्या है? प्रेम प्रसंग गीत है, ठीक। जो फसल बुनाई के समय जवाब शैली जो इसकी है वो है सवाल जवाब वाली शैली, ये पूछा जाता है ददरिया गीत के बारे में। शैली जो उसकी होती है जवाब सवाल जवाब वाली, ठीक है, सवाल और जवाब वाली शैली होती है इसकी ददरिया गीत की, ठीक है। तो भड़ौनी गीत क्या है? वर पक्ष के द्वारा गाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद ये इनमें से शिल्प गुरु राष्ट्रीय सम्मान किसे प्राप्त नहीं है? देखिए शिल्प गुरु राष्ट्रीय सम्मान सुंदरी बाई को प्राप्त नहीं है, बाकी सबको प्राप्त है, ठीक है।
उसके बाद में यह प्रख्यात कथककार प्रोफेसर कार्तिक कल्याण किसके दरबार की शोभा थे? तो ये आप सभी जानते होंगे कि कार्तिक कल्याण जो थे वो रायगढ़ के राजा चक्रधर सिंह, ठीक है, रायगढ़ के राजा चक्रधर सिंह के दरबार की शोभा थे, ठीक है, याद रखिएगा, रायगढ़ के राजा चक्रधर सिंह। दसवें प्रश्न की तरफ आ जाइए, इस राज्य में किस स्थान पर प्रसिद्ध पार्श्व गायिका अभिनेत्री सुलक्षणा पंडित का जन्म हुआ था? तो ये हुआ था रायगढ़ में, ठीक है। इस क्वेश्चन का जवाब आप थोड़ा सा खोज के दीजिएगा, ये वाले क्वेश्चन का जवाब रायगढ़ सही है या गलत है, ठीक है। इस राज्य में निम्नलिखित में से किस जनजाति में सरहुल लोक नृत्य प्रचलित है? सरहुल जो लोक नृत्य है वो प्रचलित है उरांव जनजाति में। किसमें? उरांव जनजाति में, ठीक है। ये चैत्र पूर्णिमा में किया जाता है, याद रखिएगा, चैत्र पूर्णिमा में, ठीक। सरहुल जो है, इस नृत्य में साल वृक्ष की पूजा की जाती है, ये भी याद रखिएगा, साल वृक्ष की क्या की जाती है? पूजा की जाती है। इसलिए इसको क्या कहते हैं? प्रकृति की पूजा नृत्य भी कहा जाता है, प्रकृति की पूजा नृत्य, ठीक है। ये भी कभी कभी पूछा जाता है, प्रकृति का पूजा, पूजा नृत्य, तो वो कहलाता है सरहुल, ठीक है। और कौन करता है? तो उरांव जनजाति, ठीक है। उसके बाद में बारहवां प्रश्न की तरफ, इनमें से कौन छत्तीसगढ़ के विख्यात लोक रंगकर्मी थे? तो लोक रंगकर्मी थे दाऊ राम देशमुख, ठीक है, नाम याद रखिएगा, दाऊ राम देशमुख। शास्त्रीय परंपरा पर राजा चक्रधर सिंह द्वारा लिखा गया 32 किलोग्राम वजनीय पुस्तक है। तो देखिए ये जो नाम है ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, राजा चक्रधर के द्वारा लिखा गया है ताल तोय निधि, ठीक है, ताल तोय निधि, नाम याद रखिएगा, ताल तोय निधि, ये आपके पीएससी के प्री में आने लायक क्वेश्चन है, ठीक है। चौदहवां क्वेश्चन है कि 1936 में वायसराय ने छत्तीसगढ़ के राजा चक्रधर सिंह को किस उपाधि से विभूषित किया था? तो ये किया था संगीत सम्राट से। किससे किया था? संगीत सम्राट। जो वायसराय थे लॉर्ड लिन लित लिथगो, लिन लिथगो, नाम याद रखिएगा, लॉर्ड लिन लिथगो ने संगीत सम्राट की उपाधि से विभूषित किया था राजा चक्रधर सिंह को, संगीत सम्राट की उपाधि से, ठीक है, याद रखिएगा। इस राज्य में कौन सा पारंपरिक नृत्य भगवान कृष्ण के पूजा के प्रतीक के रूप में किया जाता है? तो ये किया जाता है राउत नाचा, ठीक है, याद रखिएगा। यह नृत्य यादवों के द्वारा किया जाता है, भगवान श्री कृष्ण को पूर्वज मानते हैं जो, इनका दूसरा नाम जो है इस नृत्य का वो है गहीरा नृत्य। क्या कहते हैं? गहीरा नाच या नृत्य भी कहते हैं किसको? राउत नाच को, ठीक है। और किसके द्वारा किया जाता है? तो यादव समाज के द्वारा किया जाता है, ठीक है, तो याद रखिएगा। सोलह प्रश्न है कि प्रतिवर्ष राउत नाचा महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाता है? देखिए जो प्रतिवर्ष राउत नाचा महोत्सव है वो किया जाता है बिलासपुर में, ठीक है, नाम याद रखिएगा कहाँ है? बिलासपुर में। और कब होता है, कब से स्टार्ट है? तो ये है 1978 से आरंभ हुआ है, ये भी याद रखिएगा। कब से आरंभ किया गया? तो 1978 से आरंभ किया गया। बिलासपुर का राउत नाचा महोत्सव सर्वाधिक प्रसिद्ध है, ठीक है, बहुत ज्यादा प्रचलित है ये, तो याद रखिएगा 1978 से ये प्रारंभ हुआ है। कौन से शहर में? बिलासपुर में, ठीक है, राउत नाचा महोत्सव।
बस्तर की भंडारी नृत्य किस अवसर पर किया जाता है? तो ये बस्तर का जो भंडारी नृत्य है ये होली के अवसर पर किया जाता है। पीएससी के प्री में प्रीवियस ईयर में मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। किस त्योहार में महिलाएं निर्जला उपवास करती हैं? पोला, रामनवमी, जन्माष्टमी, गणेश चतुर्थी, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कोई नहीं है। किसमें करती है महिलाएं निर्जला उपवास? तो हल षष्ठी, हल षष्ठी के उपवास में करती है, ठीक है, जिसमें क्या करते हैं, पुत्र की दीर्घायु के लिए कामना करते हैं और निर्जला उपवास करते हैं। तो याद रखिएगा क्वेश्चन किसमें करते हैं निर्जला उपवास? हल षष्ठी में, ठीक है। उसके बाद ये भरथरी गीत का मुख्य वाद्य यंत्र क्या है? तो भरथरी गीत का मुख्य वाद्य यंत्र है सारंगी। यह एक लोक कथा नृत्य है, इसमें राजा भरथरी और रानी पिंगला की कथा का गायन होता है। याद रखिएगा कौन सा? भरथरी गीत में राजा भरथरी, भरथरी और रानी पिंगला, ठीक है, रानी पिंगला की कथा का गायन होता है। इसमें सारंगी और इकतारा, ये भी याद रखिएगा, सारंगी और इकतारा पर भरथरी गाते हैं, सारंगी या इकतारा, ठीक है। श्रीमती सुरुज बाई खांडे शीर्ष लोक गायिका है इसकी, किसकी? भरथरी की। क्या नाम है उनका? सुरुज बाई खांडे, ठीक है। तो नाम याद रखिएगा सुरुज बाई खांडे, ठीक है, ये इनकी लोक शीर्ष गायिका है, ठीक है। उसके बाद ये बस्तर का दशहरा कितने दिनों तक चलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। बस्तर का जो दशहरा है वो पचहत्तर दिनों तक चलता है। इसमें आराध्य देवी दंतेश्वरी की पूजा की जाती है, ठीक है, याद रखिएगा दंतेश्वरी देवी की पूजा की जाती है इसमें, ठीक है। और पचहत्तर दिनों तक यह त्योहार चलता है बस्तर का दशहरा जो है, ठीक। इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ आइए, छत्तीसगढ़ के किस त्योहार में गौरा गौरी विवाह उत्सव मनाए जाते हैं? तो ये होता है दिवाली के टाइम पर, ठीक है। गौरा गौरी कब होते हैं? तो दिवाली के टाइम पर। दिवाली के समय सुआ नृत्य किया जाता है, इसको सुआ नृत्य भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा, गौरा गौरी को सुआ नृत्य कहते हैं, ठीक है। इसमें गौरा गौरी नृत्य भी कहते हैं, महिलाओं द्वारा और किशोरियों के द्वारा किया जाता है। ये किसके द्वारा किया जाता है? महिलाओं और किशोरियों के द्वारा किया जाता है गौरा गौरी नृत्य, जिसको सुआ नृत्य भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद ये बाईसवां प्रश्न की तरफ, छत्तीसगढ़ में कबीर गायन के प्रसिद्ध कलाकार कौन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कबीर गायन के प्रसिद्ध कलाकार कौन है? तो ये है भारती बंधु, इनका नाम याद रखिएगा भारती बंधु। सैला नृत्य इनमें से कौन करते हैं? तो सैला नृत्य इनमें से सभी कोई करते हैं, उपयुक्त सभी, गोंड भी करते हैं, बैगा भी करते हैं और प्रधान भी करते हैं, ठीक है। तो तीनों करते हैं इसको, तो उपयुक्त सभी होगा। छिंद पत्ते से चटाई व टोकरी कौन बनाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये शिकारी, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। पच्चीसवें प्रश्न की तरफ आ जाइए, चंदेनी लोक गायन के प्रमुख पात्र कौन है? तो चंदेरी लोक गायन के प्रमुख पात्र हैं लोरिक चंदा, ठीक है। कौन है? लोरिक चंदा, तो ये नाम याद रखिएगा, ठीक। लोरिक चंदा के जीवन पर आधारित है या प्रेम प्रसंग पर आधारित है, ठीक है, याद रखिएगा लोरिक चंदा जो है प्रेम प्रसंग पर आधारित है, ठीक।
उसके बाद ये धनकुल गीत कहाँ गाया जाता है? तो धनकुल गीत बस्तर में गाया जाता है। धनकुल गीत बस्तर अंचल में हलबा तथा भतरा जनजातीय, ये भी याद रखिएगा, हलबा और भतरा जनजातियों द्वारा हल्बी भाषा में गाया जाता है, हल्बी भाषा में गाया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, ठीक है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है धनकुल गीत के बारे में। सुआ नृत्य को और किस नाम से जाना जाता है? अभी मैंने बताया था कि सुआ नृत्य को गौरा गौरी नृत्य के नाम से जाना जाता है, तो याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद में ये पंडवानी गायन किस ग्रंथ पर आधारित है? सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सबसे इजी क्वेश्चन है, महाभारत पर आधारित है पंडवानी, ठीक है। महाभारत पर आधारित है क्या? पंडवानी। कई बार एग्जाम में पूछा गया, आप देख लीजिएगा क्वेश्चन पेपर उठा के, ठीक है। कई बार एग्जाम में ये पूछा गया है, ठीक। निम्न में से छत्तीसगढ़ का पारंपरिक लोकगीत नहीं है। देखिए निम्नलिखित में से क्या पूछा जा रहा है? छत्तीसगढ़ का पारंपरिक लोकगीत नहीं है, तो सोहार गीत है, बिहाव गीत है, बीहू गीत जो है वो नहीं है, क्योंकि बीहू जो है, बीहू ये असम का लोक नृत्य है, ठीक है, लोकगीत है, असम का लोकगीत है बीहू, याद रखिएगा। छेरछेरा गीत छत्तीसगढ़ का है, ठीक है। छत्तीसगढ़ में किस नृत्य में केवल पुरुष भाग ले सकते हैं? तो ये है राउत नृत्य, ठीक है, इसमें सिर्फ पुरुष भाग ले सकते हैं। तो ये तीस जो प्रश्न है ये बहुत ज्यादा क्या है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो इनको आपको क्या करना है, याद रखना है, ठीक है। इनको सभी को क्या करना है, याद रखना है। देखिए एक चीज और बता देता हूँ, जो ये तीजन बाई है ये पंडवानी की है, ठीक है, किसकी है? पंडवानी की बहुत प्रसिद्ध कलाकार है तीजन बाई, ठीक। देवदास बंजारे जो है ये पंथी नृत्य के हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, पंथी नृत्य के देवदास बंजारे। ममता चंद्राकर जो है वो लोक गायिका है, लोक गायिका, ठीक। तो ये ये कुछ कुछ बातें जो है, और भारती बंधु आप जानते ही हैं कबीर गायन के प्रसिद्ध कलाकार हैं, ठीक है। तो ये जो तीस प्रश्न है आज के, इनको बड़े अच्छे से ध्यान से देखिएगा और अपने तरफ से भी एफर्ट लगाकर थोड़ा इनको पढ़ने की कोशिश और याद करने की कोशिश करिएगा। वैसे दो से तीन बार आप अगर वीडियो देख लेते हैं तो वैसे ही आपको ये सारा कुछ याद हो जाएगा, ठीक है। और अगर अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्द से जल्द कर लें। इसका नेक्स्ट पार्ट कल मॉर्निंग में या इवनिंग में आ जाएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।